हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aspirants में। एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ था यहाँ पे indira gandhi शहरी रोजगार योजना के बारे में। तो ये एक स्टेट गवर्नमेंट के तरफ से चलाया जा रहा है। देखिए अभी फ़िलहाल स्टेट गवर्नमेंट में देखें तो बहुत सारे स्टेट में बीजेपी गवर्नमेंट है और एक ही स्टेट ऐसा है यहाँ पे फ़िलहाल बड़ा वाला अगर स्टेट कहें जो है rajasthan, यहाँ पे ही कांग्रेस की गवर्नमेंट है इस समय। अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या किया है कि शहरी क्षेत्रों के लिए, ध्यान रखिएगा अर्बन एरिया के लिए, पहले तो देखिए ग्रामीण क्षेत्र के लिए मनरेगा कार्यक्रम चल ही रहा था, लेकिन मनरेगा भी ध्यान रखिएगा कि एक केंद्रीय योजना है, सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है, ये कोई स्टेट गवर्नमेंट की योजना नहीं है। लेकिन अब क्या हुआ है कि सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से, वो भी rajasthan सरकार की तरफ से एक योजना लाई गई है, वो भी शहरी क्षेत्र के लिए। ये इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि सिर्फ शहरी क्षेत्र के लिए लाया गया है इसको, और महात्मा गांधी यानी कि मनरेगा के तर्ज पर ही इसको लाया गया है। क्या किया जाएगा इसके माध्यम से कि 100 दिनों का रोजगार प्रदान करने का प्रयास किया जाएगा, क्योंकि देखिए शहरी क्षेत्र की अर्थव्यवस्था कोविड नाइन्टीन के बाद से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई है। शहरी क्षेत्रों से बहुत ज़्यादा लोगों का ग्रामीण क्षेत्रों की तरफ पलायन हुआ है, जिसकी वजह से अब वहाँ से वापस जो लोग आ रहे हैं शहरों की तरफ, उनको रोज़गार प्राप्त करने में बड़ी समस्या हो रही है। तो पहले से भी बहुत सारे लोग शहरी एरिया में रह रहे हैं, उनको भी तो रोज़गार चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है rajasthan सरकार की तरफ से कि जो शहरी युवा लोग हैं उनको रोज़गार प्रदान किया जा सके, जिससे जो कुंठा की भावना है उसमें थोड़ी कमी आएगी। सरकार इसके लिए क्या करेगी कि 800 करोड़ रुपए आवंटित की है, जिससे इसको लाभकारी बनाया जा सके। इस योजना में जो आयु वर्ग है वो है 18 से 60 साल का, यानी कि 18 से कम एज का इंसान इसमें काम नहीं कर सकता और 60 साल से ज़्यादा का व्यक्ति भी इसमें योजना में लाभकारी नहीं होगा। इसके अलावा देखिए कुछ और राज्य सरकारें भी हैं जो अपने तरफ से शहरी रोजगार गारंटी योजना के तौर पे कुछ योजनाएं चला रही हैं। अब ये वाली योजना जो है ध्यान रखिएगा rajasthan सरकार की तरफ से जो चलाई जा रही है, ये एक प्रकार की गारंटी योजना है, शहरी रोजगार की गारंटी योजना है, यानी कि सभी को सौ, मतलब कोशिश किया जाएगा कि 100 दिनों का रोजगार मिले। अब अगर पूछा जाए कि ये किस आर्टिकल से संबंधित है भारतीय संविधान के, तो आर्टिकल 21 कहता है कि जीवन का सम्मान जो है, ठीक है, मतलब कि अच्छे से जीवन जीने का जो आ, वो एक प्रयास होता है वो होना चाहिए, तो उसको आर्टिकल 21 के माध्यम से ऐड किया जाता है। अब अन्य राज्यों में मामले में अगर देख लें तो झारखंड जो है, यहाँ पे भी एक प्रयास किया गया था, मुख्यमंत्री श्रमिक रोजगार योजना के माध्यम से 2020 में इसको लाया गया था और आजीविका को लेकर सुरक्षा प्रदान की गई थी। यहाँ पे भी प्रयास किया जाता है 100 दिनों का वेतन रोजगार दिया जाने का।
ओके, दूसरा है हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे भी मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना, ध्यान रखिएगा गारंटी योजना एक होती है, एक तो होती है कि आजीविका सुरक्षा योजना, यहाँ पे गारंटी दी जाती है कि आपको 120 दिन का काम मिलेगा और रोजगार प्रदान करने के लिए इसको शुरू किया गया था। ध्यान रखिएगा झारखंड हो गया, हिमाचल हो गया और इसके अलावा एक और राज्य है केरल। ये केरल राज्य का जो स्कीम है ये बहुत ही फेमस था, 2010 में इसको लाया गया था। इसका नाम था अय्यंकाली शहरी रोजगार गारंटी योजना। इसके माध्यम से भी 100 दिनों का रोजगार प्रदान करने का प्रयास किया गया था जो भी बेरोजगार युवा थे उस समय। भारत में शहरी रोजगार गारंटी योजनाओं का अगर इतिहास देखें तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा इतिहास भी बताया गया है किस प्रकार से उन्नीस सौ संतानवे में प्रयास प्रारंभ किया गया था स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना को। बेरोजगारी और अल्प रोजगार जो होता है शहरी गरीबों में, उसी को समाप्त करने के लिए इस प्रयास किया गया था। मजदूर, मजदूरी जो होती है वो रोजगार के माध्यम से रोजगार प्रदान किया जाता है। ओके, यही मजदूरी ध्यान रखिएगा, मजदूरी वाले कार्य जैसे कि मान लीजिए शहर में नालियाँ बन रही हैं, सड़कें बन रही हैं, बावड़ियाँ बन रही हैं, जल संसाधन की व्यवस्था की जा रही है, इसको मजदूरी वाले काम में शामिल कर दिया जाता है। यही इसी प्रकार का रोजगार भी इस जो चलाया जा रहा है स्कीम उसमें शामिल किया जाता है। उसके अलावा 2013 में ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन को भी लाया गया था, जिसमें भारत में शहरी रोजगार योजनाओं का इतिहास रहा है और गारंटी योजना नहीं थी। ये भी ध्यान रखना है कि आपको ये वाली जो योजनाएँ थी तो ये कोई गारंटी योजना नहीं थी कि आपको रोजगार मिलेगा ही मिलेगा। गारंटी का मीन मतलब यहाँ पे ये हो गया कि अगर मान लीजिए रोजगार आपको नहीं मिलता है इसके माध्यम से, तो कुछ लोग होते हैं कि लड़ जाते हैं गवर्नमेंट से कि नहीं हमको रोजगार क्यों नहीं मिला, तो ये गारंटी नहीं है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन ये गवर्नमेंट की तरफ से एक प्रयास किया जाता है। जैसे हम देखते हैं मूल अधिकारों और डीपीएसपी में अंतर। मूल अधिकार के लिए आप लड़ सकते हैं, लेकिन डीपीएसपी वही है कि गवर्नमेंट जब करेगी तभी आपको मिलेगा। अब शहरी बेरोजगारी दर के बारे में भी देख लें तो शहरी बेरोजगारी दर में कितनी तेज़ी से वृद्धि हुई है। अगस्त 2022 का आंकड़ा अगर हम देखें तो भारत में शहरी बेरोजगारी दर है जो वो है 9.57, यानी कि करीब 10% के आसपास, जबकि ग्रामीण बेरोजगारी दर के देखें तो सिर्फ सेवन पॉइंट सिक्स एट परसेंट के आसपास है, जो कि शहरी बेरोजगारी दर से काफ़ी कम है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार भी एक डेटा रिलीज़ किया गया 2019 से संबंधित, जहां पे बताया गया कि भारत में 535 मिलियन श्रम बल में से करीब तीन सौ अंठानवे मिलियन श्रम बल ऐसा है जो खराब गुणवत्ता वाले हैं, यानी कि वो लोग स्किल्ड नहीं हैं। इस, इसीलिए स्किल इंडिया प्रोग्राम भी लाया गया था कि जो मतलब भारत में स्किल लोगों की कमी थी उसको पूरी की जा सके। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। थैंक यू आप सबका।